हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका फिर से नई वीडियो में। दोस्तों आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं कि दोस्तों यार मान लीजिए आप अंधेरे कमरे में हैं। दोस्तों मान लीजिए आप अंधेरे कमरे में हैं, क्या आप कमरे में वस्तुओं को देख सकते हैं? क्या आप कमरे के बाहर वस्तुओं को देख सकते हैं? व्याख्या कीजिए। तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं। दोस्तों सबसे पहले तो आप लोग प्रश्न को ही समझ लीजिए एक बार कि दोस्तों यहाँ पर प्रश्न हमसे कह रहा है कि मान लीजिए आप अंधेरे कमरे में हैं। दोस्तों ये मान लेते हैं कि हम अंधेरे कमरे में हैं और दोस्तों क्या आप कमरे में वस्तुओं को देख सकते हैं? तो दोस्तों सिंपल सी बात है कि हम नहीं देख पाएंगे। जब अंधेरे कमरे में है तो कौन सा कौन देख पाएगा? भूत ही होगा जो देख पाएगा। क्या आप कमरे के बाहर वस्तुओं को देख सकते हैं? बिल्कुल देख सकते हैं। अगर कमरे के बाहर मतलब उजेला है तो हम जरूर देख पाएंगे वस्तुओं को, क्यों नहीं देख पाएंगे? तो चलिए बढ़ते हैं उत्तर की। तो दोस्तों हमारा आंसर है कि हम अंधेरे कमरे में वस्तुओं को नहीं देख सकते हैं, जो कि मैंने पहले ही बता दिया है। दोस्तों हम अंधेरे कमरे में वस्तुओं को नहीं देख सकते हैं क्योंकि अंधेरे कमरे की वस्तुओं को हम उनके प्रकाश के परावर्तन के द्वारा ही देख सकते हैं, जो प्रकाश न होने के कारण अंधेरे कमरे में नहीं होगा। और कमरे के बाहर की वस्तुओं को हम तभी देख सकते हैं जबकि वहाँ रखी हुई वस्तुओं से परावर्तित प्रकाश हमारी आंखों तक आ सके। तो दोस्तों मैंने आप लोगों से पहले ही कहा है कि अगर बाहर प्रकाश होगा तभी हम लोगों को अंधेरे में से बाहर की वस्तुएं दिखाई देगी, अन्यथा नहीं दिखाई देगी। अब आप लोग इसी चीज़ से समझ सकते हो कि मान लो रात में मतलब घनघोर रात है और अंधेरा है और दूर बल्ब लगा हुआ है और उजर मतलब बल्ब जलेगा तभी तो हमें दिखेगा, नहीं तो कैसे दिखेगा। तो दोस्तों आशा करता हूँ आप लोगों को वीडियो पसंद आएगी। वीडियो पर हम लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। चलिए तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।